हेलो माय डियर स्टूडेंट, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube channel September Shilpi classes में। फ्रेंड्स, आज की क्लास बहुत ही अच्छी होने वाली है, मज़ेदार। आज की क्लास में हम लोग जो पढ़ेंगे वो टॉपिक है मिल्क के प्रकार, टाइप ऑफ मिल्क। दूध कितने प्रकार के होते हैं इसको आज हम लोग पढ़ेंगे, इसको डिस्कशन करना है। अगर आपको मेरे टीजीटी पीजीटी के नोट चाहिए तो आप मेरे इस नंबर पे मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। नोट्स फीस चार सौ पचास रुपये है। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज की क्लास। देखिए, मैंने बता दिया मिल्क होता क्या है। देखिए, दूध आपके बहुत टाइप के होते हैं। आज जो हम लोग आज की क्लास में छः टाइप के मिल्क पढ़ेंगे और इसके बाकी जो बचे छः टाइप के यानी बारह प्रकार के मिल्क होते हैं, जिसमें से आज हम लोग छः को अच्छी तरह डिस्क्राइब करके अच्छी तरह समझेंगे और बाकी बचे छः प्रकार के जो मिल्क हैं वो नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो ये Part -1 है, इसमें हम लोग दूध के प्रकार पढ़ेंगे। तो पहला है वसा रहित दूध। पहला कौन सा है? वसा रहित दूध। दूसरा है टोन्ड दूध। तीसरा है डबल टोन्ड दूध। चौथा है फिल्ड दूध। पांचवा है संपूर्ण दूध पाउडर, ये रोलर या ड्रम द्वारा सुखाना और स्प्रे द्वारा सुखाना। फिर नेक्स्ट है वसा रहित दूध पाउडर, वसा रहित दूध पाउडर। अब हम लोग अच्छी तरह पढ़ेंगे कौन सा दूध क्या होता है। तो देखिए, वसा रहित जो दूध होता है, तो जिस दूध में वसा की मात्रा पॉइंट जीरो फाइव से लेकर एक परसेंट वसा होती है, वह दूध वसा रहित दूध होता है। जो दूध जिसमें किसकी मात्रा, वसा की मात्रा कितनी होती है, ये सब नोट डाउन करिए, पॉइंट वाली चीज़ें। पॉइंट जीरो फाइव से लेकर एक प्रतिशत वसा होती है, वह दूध वसा रहित दूध कहलाता है। इसे सपरेटा दूध भी कहते हैं। वसा रहित दूध तैयार करने हेतु मशीन से अथवा क्रीम सपरेटे से मक्खन निकाल, मक्खन निकाला जाता है। मक्खन निकल जाने से इसमें वसा घुलनशील विटामिन, विशेषकर आपका विटामिन ए की मात्रा कम हो जाती है। इस कारण वसा रहित दूध छोटे शिशुओं के पोषण के लिए उपयुक्त नहीं होता। परंतु जो प्रौढ़ होते हैं, प्रौढ़ों के लिए, मोटापा के रोगियों, बड़े बच्चों के लिए उपयुक्त होता है। वसा न होने के कारण इस दूध को अधिक समय तक संरक्षित करके रखा जा सकता है। यह दूध सस्ता भी होता है। वसा रहित दूध कैसा होता है? सस्ता। तो क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है, जिस दूध में वसा की मात्रा कितनी पॉइंट जीरो फाइव से लेकर एक परसेंट वसा होती है, वो कौन सा दूध कहलाता है? वसा रहित दूध कहलाता है। वसा रहित दूध कैसा होता है? सस्ता होता है। मक्खन निकल जाने से वसा घुलनशील विटामिन, विशेषकर विटामिन ए की मात्रा कम हो जाती है। इस बात को याद रखिएगा, यहीं से क्वेश्चन बन जाते हैं।
फिर टोन, आपकी टोन मिल्क। तो वसा रहित दूध को गाय या भैंस के संपूर्ण दूध के साथ मिलाकर तैयार किया गया दूध टोन दूध कहलाता है। तो जो वसा रहित दूध होता है उसको गाय या भैंस के संपूर्ण दूध के साथ मिलाकर तैयार किया गया दूध टोन दूध कहलाता है। इस दूध में वसा की मात्रा तीन परसेंट तथा सील्ड, आपकी सील्ड नॉन फैट 8.5 प्रतिशत होता है। कितना? 8.5 प्रतिशत। तो सॉरी, सॉलिड नॉन फैट आपका 8.5 प्रतिशत होता है। तो अगर आपसे पूछा जाए एस एन एफ का फुल फॉर्म तो solid non fat. S N S N F का फुल फॉर्म तो सॉलिड नॉन फैट है और ये कितना होता है? 8.5 प्रतिशत होता है। डबल टोन दूध, तो गाय या भैंस के ताजे दूध में वसा रहित दूध का पाउडर का वसा रहित दूध यानी तरल रूप में मिलाकर यह दूध तैयार किया जाता है। इसमें वसा की मात्रा टोन दूध की अपेक्षा आधी मात्रा यानी 1.5 प्रतिशत रह जाती है, परंतु इसमें सॉलिड नॉन फैट 8.5 प्रतिशत रहता है। कितना? 8.5 प्रतिशत। फिर आपका क्या आएगा? फिर आता है फील्ड। फील्ड दूध क्या है, ये भी इम्पोर्टेंट है। ये सारे दूध इम्पोर्टेंट है, ये परसेंटेज पढ़ लीजिएगा, यहीं से क्वेश्चन बनते हैं। देखिए, यह दूध वनस्पति तेल, जल, सपरेटा दूध के पाउडर से तैयार किया जाता है। विटामिनों की पूर्ति हेतु इसमें विटामिन ए मिलाया जाता है। इसमें वसा की मात्रा 3.5 होती है। याद रखिएगा, फील्ड दूध में जो वसा की मात्रा कितनी होती है? 3.5 होती है और एस एन एफ 8.5 प्रतिशत होता है। एस एन एफ जो याद रखिएगा किसमें कितना प्रतिशत होता है। इसका पोषण मूल्य टोन दूध के समान होता है और इसका जो पोषण वैल्यू है वो टोन दूध के समान होती है। फिर है संपूर्ण दूध पाउडर। तो ये क्या होता है, इस प्रकार के दूध तैयार करने हेतु दूध में उपस्थित जल को वाष्पीकृत कर दिया जाता है। जो दूध में जो जल होता है उसे वाष्पीकृत कर दिया जाता है और दूध में उपस्थित ठोस को पाउडर के रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है। जितना भी दूध में जल है, वाटर है, उसको जला दिया जाता है और दूध में उपस्थित जो ठोस है, ठोस को पाउडर के रूप में परिवर्तित कर दिया जाता है, चेंज कर दिया जाता है। तो ये क्या बन जाता है, ये हमारा संपूर्ण दूध पाउडर बन जाता है। तो सब में एस एन एफ को जरूर याद कर लीजिएगा, सॉलिड नॉन फैट ये जरूर याद कर लीजिएगा कितने प्रतिशत क्या है, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है। तो एस एन एफ का फुल फॉर्म क्या है और ये कितनी प्रतिशत होती है सब में, तो S N S N F का फुल फॉर्म है सॉलिड नॉन फैक्ट, लिख लीजिए इसको।
दूध का पाउडर तैयार करने हेतु दो विधियों का प्रयोग किया जाता है। पहली विधि है रोलर या ड्रम द्वारा सुखाना। तो इस विधि में गर्म रोलर्स को रूप में डुबोए जाते हैं। इस विधि में गर्म रोलर्स को रूप में, रोलर्स को रूप में डुबोए जाते हैं, जिससे दूध सूख कर बेलनों पर चिपक जाता है, जिसे खरोच का पाउडर दूध में तैयार कर लिया जाता है। स्प्रे द्वारा सुखाना, तो इस विधि से क्या होता है, दूध का जो मिल्क है, दूध का पाउडर बनाने के लिए गर्म बेलनों पर जाली से दूध का छिड़काव किया जाता है। फिर गर्म हवा प्रवाहित की जाती है। गर्म वायु के संपर्क में आके दूध में उपस्थित जल का वाष्पीकरण हो जाता है और ठोस पदार्थ जो छोटे-छोटे कणों में होते हैं खुरच कर अलग कर लिए जाते हैं। स्प्रे ड्रायर द्वारा तैयार दूध को घुलनशीलता ड्रम ड्रायर की अपेक्षा अधिक होती है। दूध के पाउडर में प्रोटीन 26, वसा 26 और जल 5% होता है। क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि दूध के पाउडर में प्रोटीन कितने प्रतिशत होता है, तो दूध के पाउडर में प्रोटीन 26% होता है, वसा 26 और जल 5% होती है। तो दूध के पाउडर में आपका प्रोटीन 26%, वसा 26 और जल 5% होती है। तो इम्पोर्टेंट है। फिर है वसा रहित दूध पाउडर। तो वसा रहित दूध पाउडर को सपरेटा दूध पाउडर भी कहते हैं। तो सपरेटा दूध पाउडर किसे कहते हैं? तो वसा रहित दूध पाउडर। यह वसा रहित दूध से तैयार किया जाता है। पाउडर तैयार करने के लिए वही विधि अपनाई जाती है जो कि संपूर्ण दूध पाउडर बनाने हेतु प्रयोग की जाती है। वसा रहित दूध पाउडर में प्रोटीन की मात्रा थर्टी फाइव प्रतिशत होती है। तो याद रखिए, यहीं से क्वेश्चन बनेंगे। वसा रहित दूध में, दूध पाउडर में प्रोटीन की मात्रा थर्टी फाइव प्रतिशत होती है, वसा पॉइंट फाइव से एक प्रतिशत होता है। कैल्शियम विटामिन बी भरपूर मात्रा में होता है, परंतु विटामिन ए और वसा का सख्त अभाव होता है। विटामिन ए और वसा थोड़ी कम होती है, सख्त अभाव होता है। विटामिन ए किसका अभाव होता है? क्वेश्चन यहाँ से आ जाएगा। तो विटामिन ए और वसा का। यह दूध शिशु के पोषण के लिए उपयुक्त नहीं है। मोटापा के रोगियों और बड़े बालकों, हृदय के रोगियों के लिए यह दूध बहुत ज़्यादा लाभकारी है। तो आज हम लोग आज की क्लास में उन्होंने छह प्रकार के दूध के प्रकार पढ़े। छह प्रकार के दूध के प्रकार कौन-कौन से हैं। नेक्स्ट क्लास में बाकी के बचे छह प्रकार के दूध पढ़ेंगे। इनको अच्छी तरह पढ़ लीजिएगा, कितने में क्या प्रोटीन पाया जाता है, किसमें क्या नहीं पाया जाता है, क्या है क्या नहीं है। यहीं से क्वेश्चन बन जाते हैं और हम लोग कहते हैं कि क्वेश्चन बना कहाँ से। तो बस यहीं से क्वेश्चन बनेंगे, तो अच्छी तरह से पढ़ लीजिएगा आप लोग। अभी छह प्रकार के जो दूध रह गए हैं, मिल्क रह गए हैं टाइप्स के, वो भी मैं पढ़ा दूँगी।
मिल्क एक ऐसा टॉपिक है, इससे क्वेश्चन तीन चार बन के आते ही हैं पेपर में, प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देख लीजिए। तो मिल्क की सारी विधियाँ हम लोग अच्छी तरह पढ़ेंगे। मिल्क के बारे में जितना भी है अच्छी तरह से मैं करा दूंगी, जिससे कोई भी क्वेश्चन आए तो आप गलत करके मत आओ। ये परसेंटेज कितना परसेंटेज में क्या पाया जाता है, यही क्वेश्चन बन जाता है मिल्क का, और ज़्यादा कुछ नहीं बनेगा। तो मैं मिल्क कंप्लीट करा रही हूँ, आप लोग उसको कंप्लीट करिएगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।